Hello friends, welcome to my channel Stories Of India और मैं हूँ प्रीति। तो आज मैं पहुँच गई हूँ एक नए टॉपिक के साथ, इंडिया की एक और जगह की एक और नई स्टोरी के साथ। तो आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ Kaziranga National Park के बारे में। Kaziranga National Park India के नॉर्थ ईस्ट में असम में है। तो इस पार्क के बारे में जानने के लिए तो बहुत कुछ है। तो वो मतलब मैंने मेरे पहले वीडियो में नामदफा नेशनल पार्क के बारे में बताया था, आज मैं बताऊंगी काजीरंगा के बारे में। लेकिन काजीरंगा में ना डिटेल्स में बहुत कुछ है, तो मैं इस वीडियो में उतना कुछ नहीं बोल रही हूँ। मैं इसमें जस्ट Insight Story आप लोगों को बताऊंगी, मतलब Kaziranga National Park के अंदर क्या-क्या है, या फिर इस, अ, पार्क की जो स्टोरी है, मतलब कहानी है, कैसे ये पार्क स्टैब्लिश हुई है और इस पार्क के अंदर कौन-कौन से एनिमल फेमस है, ये क्यों बाकी नेशनल पार्क से अलग है, ये स्टोरी मैं आप, आज आपको ज़रूर बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं Kaziranga National Park के बारे में। Kaziranga National Park ना ये आसाम के नागांव और गोलाघाट डिस्ट्रिक्ट में आता है। और ये इस पार्क की एक सबसे विशेषता ये है कि ये पार्क ना टोटल वर्ल्ड के वो जो वन हॉर्न राइनोसरस है ना, उसके टू थर्ड ये काजीरंगा में ही रहते हैं। तो आपको समझ में आ रहा है कि अगर टू थर्ड पॉपुलेशन राइनोसरस का काजीरंगा में है तो कितना ज़्यादा ये फेमस है वन हॉर्न राइनोसरस के लिए, मतलब एक सींग वाले राइनोसरस के लिए। तो इसके पीछे मैं इस राइनोसरस के बारे में मतलब बाकी स्टोरी बताने से पहले मैं आप लोग को एक स्टोरी बताना चाहूँगी। वो है 1904 में ना Mary Curzon, Baroness Curzon of Kedleston and the wife of the viceroy of India and the Lord Curzon of Kedleston ये पार्क की एरिया विजिट करने गए थे, क्योंकि ये पार्क वो राइनोसरस के लिए बहुत फेमस है। लेकिन उन लोगों को ना एक भी राइनोसरस नहीं देखा। तो क्या हुआ, इन उनके वाइफ ने आके उन्हें बोला अपने हस्बैंड से, ये एरिया आपको प्रोटेक्ट करना चाहिए क्योंकि यहाँ पर जो इस चीज़ के लिए ये प-, एरिया फेमस है वो राइनोसरस एक भी नहीं दिख रहा है। मतलब आपको ये जो रेयर जाति है इसको आपको प्रोटेक्ट करना चाहिए। फिर क्या हुआ, 1905 के फर्स्ट जून में काजीरंगा ने प्रपोज किया रिजर्व फॉरेस्ट क्रिएट करने के लिए। तब इस एरिया, इसका एरिया था 232 किलोमीटर पर स्क्वायर। तो नेक्स्ट ईयर में क्या हुआ, काजीरंगा का जो एरिया है वो और एक्सटेंड कर गया, 152 स्क्वायर किलोमीटर ये एक्सटेंड कर गया, मतलब बढ़ गया इसका एरिया। तो और ये एरिया ना ब्रह्मपुत्र जो नदी है वहां पे, उस एरिया तक, ब्रह्मपुत्र की नदी तक ये एरिया बढ़ गया। तो 1908 में काजीरंगा को रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर किया गया था।
फिर 1916 में काजीरंगा को फिर से रीडिजाइन किया गया, रीडेजिग्नेटेड किया गया और उसका नाम रखा गया काजीरंगा गेम सैंक्चुरी और ये नाम ना 1938 तक चला। फिर जो ये नाम है ना काजीरंगा गेम सैंक्चुरी, इसका फिर से रीनेम कर, किया गया 1950 में और इसका नाम रखा गया काजीरंगा वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी। फिर 1954 ने गवर्नमेंट ऑफ़ आसाम ने एक बिल पास किया, आसाम राइनोसरस बिल। उसके अनुसार जो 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 राइनोसरस का मतलब मर्डर करेगा या फिर पोच करेगा, उनको हेवी पेनल्टी देना पड़ेगा। फिर 1968 में आसाम गवर्नमेंट ने Assam national park act pass किया और उसके अनुसार काजीरंगा जो है ना, वो नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया और तब इसका एरिया था 430 किलोमीटर स्क्वायर। तो इसको फिर ऑफिशियल स्टेटस मिला मिल, मिला इनको ये नेशनल पार्क को सेंट्रल गवर्नमेंट से 11 फरवरी 1974 में। और 1985 में काजीरंगा को वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर किया गया यूनेस्को के द्वारा। यूनेस्को कौन है? United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. तो ये यूनेस्को ने 1985 में ना काजीरंगा को वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर किया क्योंकि इसका जो यूनिक नेचुरल एनवायरनमेंट है ना इसके लिए। तो ये तो थी काजीरंगा की थो, थोड़ी सी हिस्ट्री। अब जानते हैं इसके अंदर के बारे में। तो 2018 में ना एक सेंसस हुआ था, वो जॉइंटली हुआ था आसाम गवर्नमेंट मतलब आसाम के जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है ना, आसाम गवर्नमेंट के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और कुछ वाइल्ड लाइफ एनजीओ मिलके एक जॉइंटली एक सेंस मतलब सेंसस हुआ था। उसके अनुसार 2018 में ना काजीरंगा नेशनल पार्क में राइनोसेरस की पॉपुलेशन थी 200 एंड 413, लेकिन 2015 में राइनो पॉपुलेशन था 204 2401, मतलब 2018 में था 2413 एंड 2015 में था 2401। इसके अलावा 2006 में ना काजीरंगा पार्क को टाइगर रिजर्व अनाउंस किया गया है, क्योंकि और इस, इसके अलावा इस पार्क में ना बहुत सारे एनिमल्स है, जैसे कि एलिफेंट्स जो फेमस है, elephant, then wild water buffalo और स्वैम्प डियर, ये तीन एनिमल भी काजीरंगा के बहुत ज्यादा फेमस एनिमल्स हैं।
और काजीरंगा को ना एक बहुत इम्पोर्टेंट बर्ड एरिया भी बोलते हैं और यहाँ पे लोग कहते हैं ये बर्ड लाइफ मतलब इंटरनेशनल इंटरनेशनल बर्ड लाइफ यहाँ पे है। मतलब यहाँ पे ना बर्ड्स के एक एवीफ्यूनल बोल के एक जाति है, वो भी यहाँ पे मिलते हैं। तो ये ये काजीरंगा फ़ेमस है इंटरनेशनल बर्ड्स के लिए। और यहाँ पे ना हर साल विंटर में बहुत सारे बर्ड्स बाहर से आते हैं मतलब सेंट्रल एशिया से यहाँ पे आते हैं तो बहुत सारे माइग्रेटेड बर्ड्स भी यहाँ पे मिलते हैं। और काजीरंगा में ना एक और चीज़ है, बहुत ज़्यादा फ़ेमस है एलिफेंट ग्रास ग्रास मतलब बड़े बड़े जो ग्रास होते हैं ना, ये भी काजीरंगा में बहुत ज़्यादा मिलते हैं। और यहाँ पे मार्श लैंड है और बहुत घने जो ब्रॉडली फॉरेस्ट होते हैं वो भी काजीरंगा में हैं। इसके अलावा काजीरंगा पार्क के अंदर बहुत सारे वाटर बॉडीज मतलब तालाब छोटे छोटे तालाब, वाटर बॉडीज ये सब आप लोगों को मिलेंगे। तो ये जो है ना काजीरंगा की पार्क की ये सारी बातें अंदर की है मतलब ये अंदर क्या क्या है। और एक बात है, ये जो पार्क है ना, ये ब्रह्मपुत्र रिवर से घिरा हुआ है। इसके नॉर्थ और ईस्टर्न जो बाउंड्री है वहाँ पे ब्रह्मपुत्र नदी है और इसका जो साउदर्न बाउंड्री है ना, वो पर वहाँ पर मोरा दिफ्लू करके एक नदी है। और इसका पार्क के अंदर से ना दिफ्लू एंड मोरा धानसिरी नाम के दो नदियाँ जा रही है। मतलब इस पार्क में टोटल चार नदियाँ हैं, ब्रह्मपुत्र, मोरा दिफ्लू, दिफ्लू एंड मोरा धनसिरी। तो ये चार नदी इसके बाउंड्री और अंदर से, से जाते हैं। तो इतना ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी के लिए ना काजीरंगा को बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट बोला जाता है। और काजीरंगा के आसपास के एरिया पे बहुत ज़्यादा ट्री प्लांटेशन होते हैं, तो ये ट्री प्लांटेशन के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है काजीरंगा एरिया, इवन पूरा आसाम ही फेमस है। और इसका जो मतलब ये जो ट्री प्लांटेशन होते हैं ना, ये आसाम की इकोनॉमी में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। इस पार्क में तीन ही सीजन होता है, समर, मानसून एंड विंटर। इसका जो विंटर सीजन है ना, वो नवंबर से फरवरी तक तक रहता है, मतलब इसके बीच में विंटर रहता है और टेम्परेचर रहता है पाँच डिग्री से पच्चीस डिग्री तक। और इसका विंटर सीजन ना थोड़ा सा माइल्ड विंटर रहता है और थोड़ा सा ड्राई है यहाँ का विंटर। इस टाइम पे जो सारे वाटर बॉडीज है ना पार्क के अंदर, वो सारे सूख जाते हैं। और काजीरंगा में समर सीजन है मार्च एंड मई को, यहाँ पे टेम्परेचर तब 37 डिग्री तक भी चला जाता है। और इस मतलब इस टाइम पे ना, ये जो समर सीजन है उस टाइम पे ना सारे एनिमल्स वो वाटर बॉडीज के पास ही मिलते हैं। और यहाँ पे मानसून है, जून टू सितंबर मानसून है, बहुत ज़्यादा रेन होता है, हेवी रेन होता है, फ्लड भी हो जाता है। तो मानसून तो यहाँ पे जाने के लिए बिल्कुल सही नहीं, इवन मानसून में तो बंद भी रहता है टूरिस्ट लोगों के लिए तो।
और मतलब जुलाई अगस्त में तो कभी कभी यहाँ पे आ, मतलब फ्लड भी हो जाता है। तो यहाँ पे जाना तब सेफ़ नहीं होता है। वैसे काजीरंगा के बारे में एक और बात है आईयूसीएन जो है ना मतलब International Union for Conservation and Nature के अनुसार ना, काजीरंगा में 35 स्तनपायी प्राणी हैं, उनमें से 15 पंद्रह प्राणी थ्रेटेंड है मतलब वो खत्म हो रहे धीरे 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 विलुप्त हो रहे हैं। तो ये तो थी और क्या है, इस पार्क में ना पाँच एनिमल ऐसे हैं जिसको बिग फाइव बोला जाता है। वो है Indian elephants, gaur, sambar, Indian boar and Indian hog deer. ये जो पाँच एनिमल है ना, इसको बोलते हैं ये टॉप फाइव, मतलब big five of the Kaziranga. इसके अलावा तो आपको मैंने बोला ही है कि यहाँ पे एक सिंग वाले राइनोसेरस बहुत फ़ेमस है और यहाँ पे रॉयल बंगाल टाइगर भी है, एशियन एलिफेंट्स है, वाइल्ड वाटर बफेलो है, स्वैम्प डियर है, सब कुछ है। तो ये सब तो है। और ये काजीरंगा में ना जो टाइगर है ना, वो हाईएस्ट डेंसिटी है। काजीरंगा के हाईएस्ट डेंसिटी में ये टा, टाइगर रहते हैं, मतलब टाइगर सबसे ज़्यादा काजीरंगा में आपको मिलेगा मिलेंगे। अच्छा, और काजीरंगा में जो नदियाँ हैं ना, वह वो ना गैंजेस डॉल्फिन के लिए फ़ेमस है। वहाँ पे वो गैंजेस डॉल्फिन भी विलुप्त प्राणी में आते हैं, वो काजीरंगा के रिवर में मिलेंगे आपको। तो यहाँ पे और एक चीज़ है, यहाँ पे जो दो बड़े बड़े स्नेक है ना, largest snakes in the world, reticulated python and rock python, ये आपको काजीरंगा के मिल, में मिलेंगे। और यहाँ पे जो लॉन्गेस्ट जो जहरीला सांप है ना, जो वर्ल्ड के सबसे लॉन्गेस्ट जहरीला सांप है किंग कोबरा, वो भी काजीरंगा के जंगल में मिलते हैं। और यहाँ के पानी में आपको टोटल 42 प्रजाति के फ़िश मिलेंगे। तो एस तो ये तो काजीरंगा की अंदर की बात है। तो काजीरंगा के अंदर इतने सारे एनिमल्स, इतने सारे फ़िश, इतने सारे बर्ड्स, माइग्रेटेड बर्ड्स इवन, और बहुत कुछ मिलते हैं। तो आपको मैंने ये सब जो बोला है ना, काजीरंगा के पूरे जंगल के अंदर की बात है। तो ये सब एनिमल्स, ये सब बर्ड्स, ये सारे फ़िश, इस सब के लिए ना ये जंगल बहुत ज़्यादा फ़ेमस है। और काजीरंगा जंगल तो नहीं, नेशनल पार्क है, इसलिए इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया है। इसको बहुत सी प्रोटेक्टेड बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड एरिया है यहाँ ये जगह, और यहाँ पे हमेशा पेट्रोलिंग चालू रहता है। तो ये नेशनल पार्क इसलिए बहुत ज़्यादा फ़ेमस है और इसको बायोडाइवर्सिटी के हॉट स्पॉट बोला जाता है इसके लिए।
तो Kaziranga National Park के बारे में इतना कुछ मैं आपको बता चुकी हूँ इस वीडियो में। तो मेरे अगले वीडियो में मैं कोशिश करूँगी कि मैं काजीरंगा के बारे में आप लोगों को कुछ और इन्फॉर्मेशन दे पाऊँ, क्योंकि एक वीडियो में इतना मैं बोलूँगी तो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा मेरा वीडियो। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में। Thank you.